आप साथियों का स्वागत है। एक बड़ी खुशखबरी फिर सामने आई है। कल के डेट में फिर एक वैकेंसी रिलीज़ हुआ है। कौन सा? तो vidhut vibhag का ये हुआ है शुरू और इसके लिए आवेदन प्रारंभ हो चुका है। आवेदन प्रारंभ कल से शुरू हो चुका है 22/9/2023 से, और इसका अंतिम डेट है आपका, ये देखिएगा, 14/10/2023 को, 14 अक्टूबर को लास्ट डेट है इसका। इसके बाद देखिएगा कौन-कौन से पद के लिए भर्ती होना है। तो ये भर्ती होना है आपका इलेक्ट्रिकल जूनियर इंजीनियर के लिए। यहाँ पर सबसे ज़्यादा पोस्ट है, इसके लिए 346 पोस्ट है। इसके लिए डिप्लोमा चाहिए, किसमें? ये संबंधित विभाग में। और उसके बाद फिर देखिएगा दूसरा पोस्ट आया हुआ है आपका इलेक्ट्रिकल असिस्टेंट इंजीनियर के लिए 52 पोस्ट है। और इसके लिए मुख्य चीज़ ये है कि कोई भी राज्य का कैंडिडेट इसमें इलेक्ट्रिकल असिस्टेंट इंजीनियर में फॉर्म भर सकता है। इसके लिए योग्यता क्या चाहिए? तो इसके लिए योग्यता चाहिए B, B tech, B S C engineering, लेकिन ये इलेक्ट्रिकल से संबंधित में। उसके बाद देखिएगा तीसरा एक पोस्ट आया है कौन सा? सिविल जूनियर इंजीनियर के लिए 24 पोस्ट है। तो इसके लिए डिप्लोमा चाहिए किसमें? सिविल में। उसके बाद एक चौथा पोस्ट है मैकेनिकल जूनियर इंजीनियर का, केवल 2 पोस्ट, डिप्लोमा इन मैकेनिकल में होना चाहिए या मैकेनिज्म में होगा तो भी चलेगा, है ना। उसके बाद देखिएगा इलेक्ट्रॉनिक, इसमें है 5 पोस्ट और इसके लिए योग्यता क्या चाहिए? तो इलेक्ट्रॉनिक्स या इलेक्ट्रि-, इलेक्ट्रिकल या तो इलेक्ट्रिकल या इलेक्ट्रॉनिक्स एंड टेक्नोलॉजी, ये योग्यता चाहिए इसके लिए। आयु सीमा के बारे में बात किया जाए तो आयु सीमा न्यूनतम चाहिए आपके लिए 18 साल और अधिकतम 40 वर्ष तक होगा। और ये काउंट कब के डेट में किया जाएगा? तो 1 जनवरी 2023 के डेट में काउंट होना है। इसके सिलेबस के बारे में यदि बात किया जाए तो सिलेबस है आपका जीके, मैथ्स, रीजनिंग, ये है 20 क्वेश्चन और संबंधित विभाग से संबंधित प्रश्न आएंगे 80 प्रश्न और टोटल प्रश्न हो जाएगा आपका 100 प्रश्न। जैसे यहाँ पर देखिएगा तो ये assistant engineer all India base से डाला जा सकता है, मतलब कोई भी राज्य कैंडिडेट आ सकता है, लेकिन बाकी में अवश्य, अवश्य है कि chhattisgarh का कैंडिडेट होना चाहिए। और यहाँ पर सैलरी के बारे में यदि बात किया जाए तो जूनियर इंजीनियर जितने भी हैं ये सब जूनियर इंजीनियर के लिए मिलना है समथिंग 50,000 के आसपास, ठीक है। तो 50,000 के आसपास आपको क्या मिलना है? सैलरी मिलना है। लेकिन यदि असिस्टेंट इंजीनियर के बारे में बात किया जाए तो ये लगभग आपको 75,000 के समथिंग पेमेंट मिल सकता है।
तो जिनके पास योग्यता है वो ज़रूर फॉर्म डालिएगा, क्योंकि उनसे संबंधित क्वेश्चन की संख्या बहुत ज़्यादा है। यहाँ पर आप ऑफिशियल नोटिफिकेशन जो आया है उसको भी आप देख सकते हैं, यहाँ पर क्या क्या बोला गया था। तो ये कल के डेट में रिलीज़ हुआ है। यहाँ देखिएगा सब पोस्ट के बारे में आपको डिटेल से बता दिया। और यहाँ पर आवेदन कब से प्रारंभ होना है, तो आपका कल से शुरू हो चुका है, चौदह अक्टूबर को लास्ट है। और त्रुटि सुधार के लिए डेट दिया गया है दो से तीन दिन दिया गया, पंद्रह, सोलह और सत्रह तारीख तक। परीक्षा केंद्र के बारे में बात किया गया तो आठ जिला बस बोला गया है यहाँ पर। और परीक्षा की डेट अभी निर्धारित नहीं की गई है, ये जल्द ही निर्धारित कर दिया जाएगा। और यहाँ पर जैसे कि मुख्यमंत्री द्वारा घोषणा किया गया था कि इसके शुल्क के बारे में है ना, तो ये पूर्णतः क्या होगा, फ्री होगा, मतलब निःशुल्क किया जाएगा। फॉर्म कहाँ पर भरा जा सकता है, तो CGVYAPAM के ऑफिशियल वेबसाइट पर ये एप्लीकेशन उपलब्ध है, आप जाकर जरूर भरिएगा। इसी प्रकार की लगातार आपको जानकारी मिलता रहे, इसके लिए आप चैनल को सब्सक्राइब, लाइक और शेयर जरूर करिएगा। वीडियो को पूरा देखने के लिए आप सभी का धन्यवाद।